जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का Crazy gk trick channel पर। मैं हूं Raja Gupta और मैं आप सभी को 26 अक्टूबर 2022 के Daily Current Affairs पढ़ाने वाला हूं। दोस्तों, इस क्लास की दो विशेष बात है। सबसे पहली बात है कि Daily Current Affairs का टेस्ट होता है, डेली होता है, यानी जो भी आप पढ़ेंगे उसका आप टेस्ट भी देंगे। और ये क्लास केवल 25 से 30 मिनट की क्लास होती है। तो पूरे सेशन को बहुत ही ध्यान से मन लगा करके सुनिएगा, लास्ट में क्वेश्चन करने वाला हूं। देखिए, हमारे Daily Current Affairs का जो सेशन है 285 यानी 285 दिन हो गए मुझे लगातार आप सभी को Current Affairs देते। आज आप सभी के लिए मोटिवेशन लाइन ये रही, छोटी छोटी कोशिशें पर इरादे हैं बड़े, मुश्किलें हैं हर कदम पर हम डट कर है खड़े। तो दोस्तों, हमें हार नहीं मानना है, हमें चुनौतियों का सामना करना है। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। आज का सबसे पहला प्रश्न आइए देखते हैं। भारत और किस देश के बीच में टाइगर ट्रम्प नौसैनिक अभ्यास हुआ है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो टाइगर ट्रम्प, देखिए मैं आपको एक छोटी सी ट्रिक बता रहा हूं। यहां पे लिखा है टाइगर ट्रम्प, तो देखिए इसके पहले अमेरिका के राष्ट्रपति ट्रंप थे, तो बस आप यहां पे ट्रंप देख लीजिए तो इसका मतलब अमेरिका की बात कर रहा हूं। तो ये भारत और अमेरिका के बीच में होता है टाइगर ट्रम्प नौसैनिक अभ्यास। भारत और जापान के बीच में होता है जिमेक्स। भारत और जापान के बीच में कौन सा अभ्यास होता है? जिमेक्स। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में होता है पिच ब्लैक। क्या? Pitch black. इसके बाद दूसरा एक्सरसाइज है वो है ऑसी इंडेक्स। क्या नाम है? ऑसी इंडेक्स। भारत और चाइना के बीच में होता है हैंड इन हैंड। क्या नाम है? Hand in hand. इन सभी एक्सरसाइज को आप याद रखिए, एग्जाम में पूछा जाएगा। मैं आप लोगों को और भी लिस्ट दे रहा हूं जो भारत और विभिन्न देशों के साथ भारत की एक्सरसाइजेस होती हैं। तो भारत और अमेरिका के बीच में होता है वज्र प्रहार। भारत और अमेरिका के बीच में होता है युद्ध अभ्यास 2022 हुआ है। भारत और नेपाल के बीच में सूर्य किरण युद्ध अभ्यास होता है। भारत और फ्रांस के बीच में गरुड़ होता है, वरुण होता है, शक्ति होता है। एक और होता है डेजर्ट नाइट। क्या नाम है? Desert night exercise. Bharat और ब्रिटेन के बीच में होता है इंद्रधनुष अभ्यास। अब देखिए कहां कहां पर हुए 2022 में, 2021 में, वो आप सभी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नोट कर लीजिए, ठीक है। आप कहां कहां पर लोकेशन ये हुई है आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, नोट कर सकते हैं, पीडीएफ आपको मिल जाएगी। तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। मैं अगले प्रश्न की ओर बढ़ने वाला हूं।
देखिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने रहा। निरस्त्रीकरण सप्ताह, जिसे हम डिसआर्मामेंट बोलते हैं, 2022 कब से कब तक मनाया गया? पहले सवाल तो ये उठता है कि निरस्त्रीकरण होता क्या है, व्हाट इज डिसआर्मामेंट? तो दोस्तों इसका ये मतलब होता है कि हमें शस्त्रों का, हमें वेपन्स का इस्तेमाल कम करना, धीरे-धीरे उसका इस्तेमाल कम करना, खत्म कर देना, ताकि दुनिया में शांति फैले। अगर दुनिया में देशों के बीच में युद्ध होंगे तो शांति नहीं फैल सकती। तो निरस्त्रीकरण सप्ताह मनाया जाता है ताकि देशों को जागरूक किया जाए कि हमें हथियारों का इस्तेमाल कम करना है, पर ऐसा अभी वर्ल्ड में कुछ होता दिख नहीं रहा है। तो दोस्तों 24 से 30 अक्टूबर के बीच में ये निरस्त्रीकरण सप्ताह मनाया जाता है। 24 से 30 अक्टूबर के बीच में हर साल मनाया जाता है। इसका लक्ष्य क्या है? शांति स्थापित करना। ठीक है, मैं आपको बता चुका हूं। निरस्त्रीकरण सप्ताह को पहली बार 1978 में मनाया गया था। यहां पर मैं आपको बताऊंगा एक आयोग जो कि निरस्त्रीकरण को प्रमोट करता है, इसका नाम है संयुक्त राष्ट्र निरस्त्रीकरण आयोग, इंग्लिश में कहें यूनाइटेड नेशन डिसआर्मामेंट कमीशन। इसकी स्थापना हुई है 1952 में, 1952 में इसकी स्थापना हुई है। इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर है, यूएसए न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर है। प्रेजेंट में इसके प्रमुख है हान ताए सोंग। क्या नाम है? हान ताए सोंग। चलिए क्वेश्चन नंबर 3 को देखते हैं। हाल ही में राजीव गांधी फाउंडेशन और राजीव गांधी चैरिटेबल ट्रस्ट के लाइसेंस को किस मंत्रालय के द्वारा रद्द कर दिया गया है? तो देखिए, होम मिनिस्ट्री के द्वारा, गृह मंत्रालय के द्वारा इसे रद्द कर दिया गया है। होम मिनिस्ट्री के द्वारा इसे रद्द कर दिया गया है राजीव गांधी फाउंडेशन और राजीव गांधी चैरिटेबल ट्रस्ट को। देखिए, होम मिनिस्टर कौन है, गृह मंत्री कौन है? अमित शाह जी हैं। इनके पास सहकारिता मंत्रालय भी है। विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर। संस्कृति मंत्रालय के मंत्री हैं जे किशन रेड्डी। क्या नाम है? जी किशन रेड्डी, जी किशन रेड्डी संस्कृति मंत्रालय के मंत्री हैं। और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस यानी डिफेंस मंत्रालय किसके पास है? राजनाथ सिंह जी के पास है। आखिर क्या वजह है कि राजीव गांधी फाउंडेशन और राजीव गांधी चैरिटेबल ट्रस्ट को बैन किया गया है? ऐसा पाया गया है कि इन्होंने कानून का उल्लंघन किया है, इस वजह से इसे क्या किया गया है? रद्द कर दिया गया, इनके लाइसेंस को रद्द कर दिया गया। जो फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट है, इसमें ये देखा गया है, इसमें इरेगुलरिटी देखी गई है, बताया नहीं गया है कि कहां से फंडिंग आ रही है और उससे रिलेटेड टैक्स भी नहीं दिया गया है, तो कुछ इरेगुलरिटी देखी गई है, इस वजह से इसे रद्द कर दिया गया है।
दोनों गैर सरकारी संगठनों की प्रमुख कौन है? कांग्रेस की पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी। अभी कांग्रेस के नए अध्यक्ष बने हैं मल्लिका अर्जुन खड़गे। क्या नाम है? मल्लिका अर्जुन खड़गे। अभी हाल ही में नए अध्यक्ष बने हैं, ये पूछा जा सकता है। तो गृह मंत्रालय ने इनमें बहुत सारी इरेगुलरिटी पाई थी, इस वजह से इसे क्या किया गया है? बंद किया गया है। राजीव गांधी फाउंडेशन की स्थापना 1991 में हुई है और राजीव गांधी चैरिटेबल ट्रस्ट की स्थापना 2002 में की गई है। याद रहेगा, इंपॉर्टेंट है, लिख लीजिए आप। चलिए, विश्व पोलियो दिवस, when is world polio day 2022 celebrated? Observe, तो सेलिब्रेटेड नहीं कह सकते, ऑब्जर्व कहेंगे। तो इसे मनाया जाता है 24 अक्टूबर को, और 24 अक्टूबर को एक और दिवस मनाया जाता है, यूनाइटेड नेशन डे। यूएन की स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 में। 20 अक्टूबर को विश्व सांख्यिकी दिवस मनाया जाता है। विश्व सांख्यिकी दिवस कब मनाया जाता है? 20 अक्टूबर को। ठीक है, चलिए 23 अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस मनाया जाता है। 21 अक्टूबर को पुलिस कमेमोरेशन डे, पुलिस स्मृति दिवस मनाया जाता है। पुलिस स्मृति दिवस मनाया जाता है। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इन महत्वपूर्ण दिवस का। इसकी थीम क्या है मैं आपको बता देता हूं, together we can end, together we end polio. तो यह दिवस पोलियो, पोलियो टीकाकरण और पोलियो को खत्म करने के लिए जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि भारत पोलियो मुक्त देश बन चुका है। डब्ल्यू एच ओ ने 2014 में भारत को पोलियो मुक्त देश घोषित कर दिया है। देखिए पोलियो के बारे में यहां पर मैं आपको बताना चाहता हूं, ध्यान से सुनिए, एक से दो नंबर आपका पक्का है। तो पोलियो किस वायरस की वजह से होता है? तो पोलियो पोलियो वायरस की वजह से होता है। पहली बात आपको क्लियर हो गई, पोलियो पोलियो वायरस की वजह से होता है और एक प्रकार का एक कम्युनिकेबल डिसीज है। प्रदूषित भोजन, प्रदूषित जल के सेवन करने से पोलियो होता है। हमारे शरीर में लकवा मार जाता है पोलियो जब होता है, और खासकर हमारे नर्वस सिस्टम को, तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है। क्लियर? एल्बर्ट सॉल्विन ने पहले इसके ओरल वैक्सीन की खोज की थी। पहले माफ कीजिएगा, 1952 में जोनास साल्क ने इसका टीका विकसित किया था। फिर आप सभी को पता है कि अभी दो बूंद की जिंदगी मिल जाती है आप लोगों को, मतलब ओरल वैक्सीन दिया जाता है। तो एल्बर्ट सॉल्विन ने इसकी क्या दी थी, ओरल खुराक दी जाए, उसकी खोज की थी एल्बर्ट सॉल्विन ने। और जोनास सॉल्क ने टीका, टीका आप समझ पा रहे हैं, इंजेक्शन लगाया जाता है ना, पर पोलियो में तो अब देखिए ओरली हमारे शरीर में पोलियो वायरस को डाला जाता है, तो उसकी खोज अल्बर्ट सॉल्विन ने की थी। क्वेश्चन नंबर फाइव, सितरंग चक्रवात निम्न में से कहां पर बना हुआ है? तो सितरंग चक्रवात कहां पर देखा गया है? तो सितरंग चक्रवात, ये देखिए भारत का मैप है, भारत का प्रायद्वीपीय भाग है, पेनिसुलर भाग है, ये बे ऑफ बंगाल, ये बंगाल की खाड़ी है, और ये है अरब सागर, अरेबियन सी है, अरब सागर है, ये हिंद महासागर है जिसे हम इंडियन ओशन बोलते हैं, ये हिंद महासागर है। तो यहां पर सितरंग चक्रवात जो है बना हुआ है, तो बंगाल की खाड़ी पर बना हुआ है, ऐसा प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। तो सितरंग कहां पर बना हुआ है? बंगाल की खाड़ी पर। देखिए चक्रवात जो होता है लो प्रेशर, जहां पर लो प्रेशर एरिया बनता है, निम्न दाब की वजह से क्रिएट होता है। देखिए भारत के मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार सितरंग जो है 2018 के बाद बंगाल की खाड़ी में बनने वाला पहला चक्रवात है। अब इसका नाम सितरंग किस देश ने दिया है? थाईलैंड ने दिया है। और यह पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश के तटों पर पहुंचेगा ऐसी संभावना है। 2018 में चक्रवात तितली बंगाल की खाड़ी में बनने वाला आखिरी ट्रॉपिकल साइक्लोन था। अभी तक बंगाल की खाड़ी में टोटल 61 तूफान आ चुके हैं 131 साल में। अब देखिए इस प्रकार से साइक्लोन चूंकि इंडोनेशिया से यहां पर ही क्रिएट हुआ है 21 अक्टूबर को, फिर ये 23 अक्टूबर, 24 अक्टूबर, 25 अक्टूबर और ये 26 अक्टूबर को यहाँ पे पहुंच गया है। पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश के तटों पर ये टकराएगा और इसका प्रभाव हमें यहां पर देखने को मिलेगा। साथियों मैं आपको बताने वाला हूं दुनिया के अलग-अलग जगहों पर साइक्लोन को किस नाम से जाना जाता है। एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसे पहला है कैरेबियन सी, जो कैरेबियन सी है वहां पर साइक्लोन को हरिकेन के नाम से जाना जाता है।
चाइना का जो एरिया है जहां पे चाइना सी है, वहां पर इसे टाइफून के नाम से जाना जाता है। अगर यही साइक्लोन हिंद महासागर में आता है तो इसे ट्रॉपिकल साइक्लोन के नाम से जाना जाता है। जापान में अगर आता है, जापान के तटों को टकराता है तो इसे टाइफू बोला जाता है। और नॉर्दर्न ऑस्ट्रेलिया, कई पीसीएस में पूछा गया है, तो ऑस्ट्रेलिया के आसपास इसे विली विलीज बोला जाता है। क्या बोला जाता है? विली विली बोला जाता है। फिलीपींस में इसे बोला जाता है बगुइयो। क्या बोला जाता है? बगुइयो। और लास्ट है अमेरिका। अमेरिका में या तो इसे टॉर्नेडो बोला जाता है या तो इसे हरिकेन बोला जाता है। अमेरिका के पास में ही कैरिबियन सी है, तो वहां पे इसे हरिकेन, हरिकेन बोला जाता है। हरिकेन या फिर टॉर्नेडो, दोनों नाम से यहां पर बोला जाता है। आज की सबसे पहली नॉलेज फैक्ट्री आ गई है और आज की नॉलेज की फैक्ट्री में मैं आपको कैबिनेट मिनिस्टर्स के नेम बता रहा हूं। Ministry of home affairs, ministry of cooperation, ये दोनों किसके पास है? यानी गृह मंत्री और सहकारिता मंत्रालय अमित शाह जी के पास है। किसके पास है? अमित शाह जी के पास है। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, तो ministry of defence Rajnath Singh ji के पास है। इनके पास है? राजनाथ सिंह जी के पास। Ministry of road transport and highways, तो ये है नितिन जयराम गडकरी जी के पास, नितिन गडकरी जी के पास है। स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, मेरे साथ क्लास के नोट्स बनाते चलिए। Ministry of finance, ministry of corporate affairs, ministry of पो, ये दो मंत्रालय, कॉर्पोरेट अफेयर्स और फाइनेंस निर्मला सीतारमन जी के पास है, निर्मला सीतारमन जी के पास है। Ministry of ports, shipping and waterways, ministry of AYUSH, तो ये है सर्बानंद, सर्बानंद सोनोवाल, सर्बानंद सोनोवाल जी के पास है, ठीक है। Ministry of health and family affairs और एक और है मिनिस्ट्री ऑफ केमिकल फर्टिलाइजर्स, तो रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय मनसुख मंडाविया जी के पास है, मनसुख मंडाविया जी के पास है। Ministry of textile, commerce, industry, consumer affair, food distribution, ये तीनों पीयूष गोयल जी के पास है। ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है, कई मंत्रियों के पास कई कई मंत्रालय हैं। Ministry of education, ministry of skill development and entrepreneurship, तो ये है धर्मेंद्र प्रधान जी के पास, धर्मेंद्र प्रधान जी के पास है।
ठीक है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, मैं अभी रुक रहा हूं दो तीन सेकंड के लिए, और आप इसे नोट भी कर सकते हैं। मैं आगे बढ़ूं, चलिए चलते हैं। अमेरिकी मुद्रा पर प्रदर्शित होने वाली पहली एशियाई अमेरिकी कौन बन गई है? तो पहली एशियाई अमेरिकी बन गई हैं जो अमेरिकी मुद्रा पर प्रदर्शित की जाएंगी, अन्ना मे वोंग। अन्ना मे वोंग, आंसर क्या होगा? अन्ना मे वोंग। देखिए साथियों, अन्ना मे वोंग ये हैं, आप देख पा रहे हैं। तो इनके नाम से क्वार्टर डॉलर कॉइन जारी किए जाएंगे। अब अन्ना मे वोंग है कौन, मैं आपको समझा देता हूं। ये चीनी अमेरिकी फिल्म स्टार है। हॉलीवुड में चीनी अमेरिकी फिल्म स्टार अन्ना मे वोंग अमेरिकी मुद्रा में फीचर करने वाली पहली एशियाई अमेरिकी बन गई हैं। वोंग को हॉलीवुड का पहला चीनी अमेरिकी स्टार माना जाता है। जब ये आई थी इस इंडस्ट्री में तो इनके साथ बहुत भेदभाव किया गया था। वोंग का जन्म लॉस एंजलिस में 1905 में चीनी अमेरिकी माता-पिता के घर हुआ है। चलिए आज का सेवेंथ क्वेश्चन आप सभी के सामने आ गया है। किस क्रिकेटर को पिंटोला का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो पिंटोला का ब्रांड एम्बेसडर सूर्य कुमार यादव को नियुक्त किया गया है। ठीक है, किन्हें किया गया है? सूर्य कुमार यादव जी को। देखिए पिंटोला है क्या, मार्केट में आपको मिल जाएगा। पीनट बटर है, इसमें प्रोटीन की मात्रा बहुत होती है। आप इसे ब्रेड में स्प्रेड करके खा सकते हो। अगर बहुत ज़्यादा भूख लगती है तो आपके शरीर को प्रोटीन मिलेगा। जिम वाले काफ़ी यूज़ करते हैं। तो दास फूडटेक प्राइवेट लिमिटेड के स्वामित्व वाली है पिंटोला और भारतीय क्रिकेटर सूर्य कुमार यादव को ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। देखिए दोस्तों, यहां पर 2022 में नियुक्त किए गए जितने भी ब्रांड एम्बेसडर हैं, आइए देखते हैं। फायर बोल्ट के ब्रांड एम्बेसडर हैं विजय देवरकोंडा, विजय देवरकोंडा। ठीक है, फायर बोल्ट वॉच प्रोडक्ट है। मैक्स लाइफ इंश्योरेंस के ब्रांड एम्बेसडर रोहित शर्मा जी हैं, रोहित शर्मा जी। बुर्जिल होल्डिंग्स के ब्रांड एम्बेसडर हैं शाहरुख खान, शाहरुख खान। फैन कोड के ब्रांड एम्बेसडर हैं Ravi Shastri, Ravi Shastri. New global peace के ब्रांड, ब्रांड एम्बेसडर हैं बबीता सिंह, एंटरप्रेन्योर हैं।
प्लेटो, ये सू की कंपनी है, प्लेटो के ब्रांड एम्बेसडर है राहुल द्रविड़, राहुल द्रविड़। गुवी के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? स्मृति मंधाना। गुवी क्या है? गुवी क्या है? गुवी और यूनिक्स दोनों ऑनलाइन प्रोग्रामिंग प्लेटफॉर्म है। यहां पर आप प्रोग्रामिंग को सीख सकते हो। प्रोग्रामिंग जो होती है ना, कोडिंग, तो यूनिक्स और गुवी यही है। यूनिक्स के ब्रांड एम्बेसडर हैं Jasprit Bumrah, Jasprit Bumrah fast bowler. Good dot के ब्रांड एम्बेसडर हैं नीरज चोपड़ा, नीरज चोपड़ा गुड डॉट के ब्रांड एम्बेसडर हैं। जो गुड डॉट होता है ये प्लांट की मदद से, पौधों की मदद से मीट बनाता है ताकि लोग जानवरों को ना मारे, प्लांट से मीट बनाता है और प्लांट से बने मीट का लोग सेवन करें। तो नीरज चोपड़ा गुड डॉट के ब्रांड एम्बेसडर हैं। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, दो तीन सेकंड में रुक सकता हूं, फिर मैं अगले प्रश्न पे चलता हूं, नोट भी कर लीजिए। चलिए, पीएम नरेंद्र मोदी और यूएनएसडी ने मिशन लाइफ कहां से शुरू किया है? Where has PM Narendra Modi and UNSD launched mission life? तो मिशन लाइफ को गुजरात राज्य से शुरू किया गया। जो लाइफ मिशन है ये एनवायरनमेंट से रिलेटेड है, इसका संबंध पर्यावरण से है। तो नरेंद्र मोदी और संयुक्त राष्ट्र के महासचिव कौन है? एंटोनियो गुटरेस। इन्होंने स्टैच्यू ऑफ यूनिटी एकता नगर केवड़िया गुजरात में स्थायी और स्वस्थ जीवन शैली के लिए लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट का वैश्विक शुभारंभ किया है। दोस्तों यहाँ पर गुजरात से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो गुजरात के Current Affairs से रिलेटेड है। हाल ही में छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल गुजरात में हुआ। राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिषद का निर्माण गुजरात लोथल में हुआ है। लोथल हड़प्पा सभ्यता का बंदरगाह है, पोर्ट है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि हड़प्पा सभ्यता में पोर्ट कहाँ देखे गए जहां से दूसरे देशों तक व्यापार किया जाता था, तो वो लोथल था। गुजरात के गरबा नृत्य को यूनेस्को की सांस्कृतिक सूची में शामिल किया गया, नॉमिनेट किया गया है। सेमीकंडक्टर नीति को शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य गुजरात है। क्लियर है दोस्तों? Current Affairs की रसमलाई आप सभी के सामने आई। देखिए कुछ करंट अभी बहुत दिनों से पेपर, दो तीन दिनों से पेपर तो बंद है, न्यूज़ेस कम मिलती हैं, इसलिए आज आठ ही न्यूज़ कवर करा रहा हूं। अभी कुछ दिनों में हमें ज़्यादा से ज़्यादा न्यूज़ मिलेगी और न्यूज़ हम कवर कराएंगे। किस देश के राष्ट्रपति शेख खलीफा बिन जायद अल नहयान का हाल ही में निधन हुआ है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यूएई के ये कौन थे? राष्ट्रपति थे। थॉमस कप, देखिए थॉमस कप जो है मेल।
बैडमिंटन कप है, मैंने पढ़ाया था ना, मेल बैडमिंटन कप है। तो उसको किसने जीता है? भारत ने जीता है 2022 का थॉमस कप। त्रिपुरा के नए मुख्यमंत्री हाल ही में कौन बने हैं? मानिक साहा। एंड्रयू साइमन किस देश के क्रिकेटर थे जिनका हाल ही में निधन हुआ है? कमेंट बॉक्स में जल्दी से बताओ। तो ये ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर थे। 14 मई 2022 को कौन सा दिवस मनाया गया? प्रवासी पक्षी दिवस मनाया जाता है। खराब भोजन से बनी बिजली से संचालित देश का पहला इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशन कहाँ स्थापित हुआ है? बहुत अच्छा है, मुंबई में इसकी स्थापना हुई है। दोस्तों टी टेन सीरीज रेडी, 10 में 10 लाना है कि नहीं? How is the जोश? आपने पूरा पढ़ लिया, अब 10 में 10 लाना है। वज्र प्रहार युद्ध अभ्यास भारत और किस देश के बीच में होता है? तो वज्र प्रहार भारत और अमेरिका के बीच में होता है। कमेंट बॉक्स में उत्तर दीजिए, सबका कमेंट देख रहा हूं। आपको मैं सबसे पहले Current Affairs देता हूं, रात को 12 बजे Current Affairs दे देता हूं। सूर्य किरण युद्ध अभ्यास भारत और किस देश के बीच में होता है? तो सूर्य किरण भारत और नेपाल के बीच में होता है। भारत और श्रीलंका के बीच में कौन सा अभ्यास होता है? मित्र अभ्यास होता है और स्लीनेक्स होता है। कौन सा होता है? स्लीनेक्स, है ना। और मैत्री किसके बीच में होता है? भारत और बांग्लादेश के बीच में, है ना, मैत्री। संयुक्त राष्ट्र निरस्त्रीकरण आयोग का मुख्यालय यूनाइटेड नेशन डिसआर्मामेंट कमीशन का हेडक्वार्टर कहां पर है? न्यूयॉर्क में है। कहां पर है? न्यूयॉर्क में। भारत को किस साल पोलियो मुक्त देश घोषित किया गया? तो भारत को 2014 में पोलियो मुक्त घोषित किया गया। जोनास सॉल्क द्वारा पोलियो वैक्सीन का टीका किस वर्ष विकसित किया गया? तो यहाँ पर चारों ऑप्शन लिखे हुए हैं, चारों सही हैं। फायर बोल्ट के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो फायर बोल्ट के ब्रांड एम्बेसडर हैं विजय देवरकोंडा। गुवी के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो गुवी के ब्रांड एम्बेसडर हैं स्मृति मंधाना। और यूनिक्स के ब्रांड एम्बेसडर हैं जसप्रीत बुमराह, नीरज चोपड़ा। कमेंट बॉक्स से बताओ किसके ब्रांड एम्बेसडर, देखे कितना याद है आपको, और बबीता सिंह का भी बताओ। 36वां राष्ट्रीय खेल का आयोजन किस राज्य में हुआ है? गुजरात राज्य में हुआ, अगले साल मध्य प्रदेश में होगा। खेलो इंडिया इस साल हरियाणा में हुआ है और अगले साल गोवा में होगा। राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर का निर्माण गुजरात के किस स्थान पर किया जाएगा? लोथल में किया जाएगा।
मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल्स किसके पास है? तो मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल किसके पास है? तो मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल है पीयूष गोयल जी के पास। स्मृति ईरानी जी के पास है महिला एवं बाल विकास मंत्रालय, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय है, ठीक है। Dharmendra Pradhan ministry of education, Mansukh Mandaviya स्वास्थ्य मंत्री हैं। दोस्तों 26 अक्टूबर यहाँ पे लिखा 25 अक्टूबर, 25 अक्टूबर के महत्वपूर्ण प्रश्न का रिवीजन करेंगे। ऋषि सुनक किस देश के अगले प्राइम मिनिस्टर हो गए हैं? तो ब्रिटेन के हैं। इसरो ने वन वेब कंपनी के कितने उपग्रह को लॉन्च किया है? तो 36 उपग्रह को लॉन्च किया है। वन वेब कंपनी ब्रिटेन की कंपनी है, ठीक है, जो संचार पे आधारित उपग्रहों पर कार्य करती है। शी जिनपिंग किस देश के रिकॉर्ड तीसरी बार राष्ट्रपति बने हैं? तो शी जिनपिंग तीसरी बार राष्ट्रपति बने हैं चाइना के। अंडर 23 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में अमन सहरावत ने कौन सा मेडल जीता है? तो गोल्ड मेडल जीता है। पीएम मोदी ने किस राज्य में पीएम आवास योजना के तहत 4.51 लाख से अधिक परिवारों को घर सौंपा है? मध्य प्रदेश में ऐसा कार्य किया है। इंडियन बैंक एसोसिएशन के अध्यक्ष के रूप में फिर से किसे चुना गया? अतुल कुमार गोयल। ये पंजाब नेशनल बैंक के एमडी और सीईओ हैं। संयुक्त राष्ट्र दिवस 2022 कब मनाया गया? हर साल 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। किस राज्य के 15 स्कूलों में ऑनेस्टी शॉप खोली गई है? केरल में, ताकि बच्चों के अंदर ईमानदारी की भावना जागृत हो। मैंने आपको पढ़ाया है, यदि आपने कल के Current Affairs को नहीं पढ़ा है तो जाके प्लेलिस्ट में देख लीजिए। आज का सवाल है, भारत और किस देश के बीच में टाइगर ट्रम्प अभ्यास हुआ है? कमेंट बॉक्स पर आपको उत्तर देना है। दोस्तों मात्र 25 से 30 मिनट की आपकी क्लास होती है, सारे Current Affairs को 25 से 30 मिनट में कवर करते हैं। आप इसकी पीडीएफ टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं, Crazy gktrick application से डाउनलोड कर सकते हैं, प्ले स्टोर पर सर्च करके डाउनलोड कीजिए, वहां पे विभिन्न प्रकार के टेस्ट को भी दे सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज का सेशन, कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, फीडबैक जरूर देना कैसा लगा आप सभी को आज का सेशन। फिर मिलते हैं दोस्तों कल इसी ऊर्जा इसी जोश के साथ। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। माता पिता का नाम रोशन करने के लिए दिन रात एक कर देंगे। चलिए दोस्तों अच्छे से पढ़िए, हमें बढ़ना है। दुनिया का कोई ऐसा काम नहीं है जो हो ना सके। थोड़ा पेशेंस रखना पड़ता है, थोड़ा धैर्य रखना पड़ता है, पर सफलता एक दिन में नहीं मिलती, सफलता एक दिन जरूर मिलती। चलिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।